हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel DK PathShala में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, दोस्तों इसमें बात करने वाले हैं जो आपका NTPC CBT-1 का रिजल्ट आया था, यानी कि उसके Revised result के खिलाफ जो आपका केस हुआ उसके बारे में। क्योंकि दोस्तों कुछ स्टूडेंट आपके ऐसे हैं जो वो नहीं चाहते कि आपका Revised result आए। क्यों नहीं चाहते हैं वो? क्योंकि उनका सिलेक्शन ऑलरेडी CBT-1 में हो चुका था जब आपका 14 और 15 जनवरी रिजल्ट आया था उस समय। लेकिन दोस्तों उनको ये लगता है कि अगर मान लो Revised result आता है तो जो कंपटीशन है वो आपका बढ़ जाएगा। तो दोस्तों इसी के मद्देनजर उन लोगों ने आपका केस कर दिया है। अब देखिए किस किस ने केस किया दोस्तों, तीन लोग हैं इसमें आपके। एक है दोस्तों आपका संदीप कुमार, संदीप कुमार, और एक है नरेंद्र तोमर, और एक है आपके दीपक सिंह। तो दोस्तों इन तीन लोगों ने आपका केस किया है। अब देखिए दोस्तों बच्चों का सवाल ये आ रहा है कि आपका CBT-2 exam होगा नहीं होगा मई में, और साथ ही Revised result आएगा नहीं आएगा, तो उसी के बारे में इस वीडियो में आपका बात करने वाले हैं, ठीक है। और दोस्तों जो केस किया दोस्तों ये आपका हाई कोर्ट में नहीं हुआ, ये आपका CAT में हुआ है। जो केस हुआ आपका वो CAT में हुआ है, हाई कोर्ट में आपका नहीं हुआ है। और दोस्तों इसकी जो सुनवाई आज यानी 30 March को आप इसकी सुनवाई है पहली। अब देखिए दोस्तों यहाँ से दो चीज़ निकल के आती हैं। पहली चीज़ देखिए, अगर CAT को लगता है कि हाँ इस जो केस में दम है तो ये क्या कर सकता है, ये आपका जो Revised result है इस पर आपका रोक लगा सकता है अगर चाहे तो, ठीक है। और ये दोस्तों अगर ये बोलेगा Revised रोक लगाने के लिए तो रेलवे को रोक उस पर लगानी पड़ेगी Revised result पर, ठीक है, फिलहाल के लिए। आप देखिए कितनी सुनवाई में इसका फैसला होता है। अगर CAT को लगता है कि इसमें कोई जो केस है आपका इसमें दम नहीं है तो हो सकता है कि एक दो हियरिंग में इसका जो केस है आपका इसका फैसला हो जाए, ठीक है। या हो ये भी हो सकता है दोस्तों इसकी सुनवाई चलती रहे और आपका Revised result पर आपका रोक ना लगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर मैं अपनी बात करूँ दोस्तों, मुझे नहीं लगता है कि जो आपको केस किया गया है इसमें कुछ दम है। आप देखिए दोस्तों दम क्यों नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको याद होगा जब NTPC का आपका विज्ञापन आया था यानी कि नोटिफिकेशन, उसमें दोस्तों साफ साफ लिखा है कि हम 20 गुना बच्चे बुलाएंगे। और दोस्तों ये भी लिखा हुआ है ये संख्या आपकी इंक्रीज या डिक्रीज हो सकती है, यानी कम ज़्यादा आपकी हो सकती है। तो इससे दोस्तों इसमें केस में इतना दम दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो अपना जो आपका रेलवे वो भी अपना पक्ष रखेगा कोर्ट में जो आज सुनवाई है। और दोस्तों जैसा भी जो जो भी दोस्तों इन्फॉर्मेशन आज मिलेगी तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब दोस्तों बात करते हैं Revised result की। तो दोस्तों एक एक चीज़ बताना चाहता हूँ आपको कि दोस्तों जब तक कुछ नहीं हो जाता दोस्तों अब अप्रैल के फर्स्ट वीक में अपना Revised result मांग चलिए। अप्रैल यानी कि मैंने पहले बताया आपको 4 से लेकर आपका 8 अप्रैल के बीच में कभी भी आपका Revised result आ सकता है, तो इसी को मान के अपनी तैयारी करते रहिए। और साथ ही अगर बात करें दोस्तों CBT-2 exam की, तो पहले दोस्तों इसका लेवल सिक्स का एग्जाम होगा, जो भी इसमें बताया आपका टेंटेटिव जो आपका मई के महीने में हो जाएगा। उसके बाद आपका लेवल फाइव होगा, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, इस तरह से आपके लेवल होंगे। और दोस्तों इनके बीच में थोड़ा बहुत आपको गैप दिया जाएगा क्योंकि आपका जो नोटिस निकला था उसमें लिखा हुआ साफ साफ, ठीक है। और दोस्तों इस बार देखिए जो आपका एग्जाम होगा सी बी टू का, देखिए वो इस तरह से होने वाला है। जैसे मान लो लेवल सिक्स का एग्जाम में मान लो दस मई से आपके एग्जाम स्टार्ट हुए, तो दोस्तों ऐसा नहीं कि दस मई को सारे लेवल का एग्जाम आपका यानी सारे जोन का आपका एग्जाम हो जाएगा, ऐसा दोस्तों आपका नहीं होने वाला है। हो सकता है दस मई को आपका इलाहाबाद जोन का एग्जाम हो, फिर ग्यारह मई को आपका पटना जोन का मतलब एग्जाम हो, फिर बारह मई को हो सकता है आपका कोलकाता जोन का एग्जाम हो। तो इस तरह से आपके एग्जाम होंगे। और उसके बाद दोस्तों फिर आपके लेवल फाइव के एग्जाम स्टार्ट होंगे। तो इसमें दोस्तों प्रोसेस में मान लो कम से कम आपका दो महीने का समय इसमें आपका दो ढाई महीने का समय इसमें लग सकता है आपका पूरा सी बी टू कराने में, ठीक है। थोड़ा लंबा खिंच सकता है आपका। लेकिन दोस्तों आखिरी में आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ जो भी स्टूडेंट तैयारी करो सी बी टू की, वो अपनी तैयारी लगातार करते रहें। और साथ ही जिनका सी बी टी वन में नहीं हुआ था जब रिजल्ट आया था, और अगर उनके यानी तीन से देखो देखिए दोस्तों जो कट ऑफ जो आपकी तीन से लेके आठ मार्क्स तक आपकी कम हो सकती है। अब दोस्तों ऐसे मैं क्यों बोल रहा हूँ कि कई जोन आपके ऐसे हैं जहाँ कट ऑफ आपको तीन नंबर कम हो सकती है, कहीं चार नंबर, कहीं पाँच नंबर, कहीं आपके आठ नंबर। देखिए आठ नंबर कट ऑफ वहाँ कम हो सकती है जहाँ पर देखिए कई जोन आपके ऐसे हैं कि जहाँ पर जहाँ पर मात्र आठ गुना बच्चों को बुलाया गया था जब सी बी टी का रिजल्ट आया था, लेकिन बुलाए जाने बीस गुना, तो यहाँ पर आपका ज़्यादा मार्क्स का फ़र्क पड़ेगा। लेकिन दोस्तों बहुत सारे लोग आपसे ये बोल रहे होंगे कि आपका पंद्रह नंबर कम होगा, बीस नंबर कम होगा कट ऑफ, तो दोस्तों इतना फ़र्क आपका नहीं पड़ने वाला है। अब देखिए दोस्तों ये लोग वही लोग बोल रहे हैं जो पहले आपको बता रहे थे कि जिनका चालीस नंबर आ रहा है रॉ मार्क्स उनका सिलेक्शन हो जाएगा सी बी टी वन में, तो अपनी तैयारी करते रहें और साथ ही हमारा कोर्स खरीद लें, ठीक है। दोस्तों इनका एक ही मकसद होता है अपना कोर्स बेचना। और देखिए दोस्तों इनका एक और नया प्रोपेगेंडा क्या होता है कि पहले कोर्स जो कोर्स होगा इनका उसकी कीमत रखेंगे छः हज़ार रुपये, ठीक है। बाद में बोलेंगे दस परसेंट आपको नब्बे परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है कि छः सौ रुपये में खरीद लो। कुछ लोग बोलेंगे सात हज़ार रुपये, ठीक है, नब्बे परसेंट डिस्काउंट सात सौ में खरीद लो। तो दोस्तों इस तरह से इनका कोर्स ये अपना कोर्स बेचते हैं। और बच्चे क्या सोचते हैं कि देखिए छः हज़ार कोर्स छः सौ रुपये मिल रहा है, सात हज़ार का सात सौ मिल रहा है, तो इसलिए बच्चे इनका कोर्स खरीद लेते हैं। और दोस्तों होता क्या है इन कोर्स में कि कोर्स नाइन्टी परसेंट उनके ऐसे कोर्स होते हैं कि इनका एग्जाम आपका सिर पर आ जाएगा लेकिन कोर्स इनका कंप्लीट नहीं होगा। अब देखिए क्यों नहीं होता दोस्तों कि मान लो एक कोर्स मतलब इनका हर महीने तो कोर्स स्टार्ट होता है कि मान लो एक कोर्स स्टार्ट हुआ आपका, उसमें मतलब एक टीचर है आपका, वो आपको मान लो मैथ पढ़ा रहा है, तो क्या होगा दो चार दिन इसमें पढ़ाएगा फिर नया बैच स्टार्ट हो जाएगा, तो उस बैच में पढ़ाने लगेगा टीचर ये, और इस बैच जो था आपका इसमें आपका मैथ वहीं की वहीं रह जाएगा, और बाद में बोल दिया जाएगा कि हाँ सर की तबीयत खराब है इसलिए सर नहीं पढ़ा पाएंगे। तो इस तरह दोस्तों आप लोगों के साथ होता है, ठीक है। तो दोस्तों यही आपको जानकारी देनी थी। जो सी बी टू तैयारी करो अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। और साथ ही दोस्तों बता दूं कि हमारे यूट्यूब चैनल पर आपके लिए चालीस दिन का स्टडी प्लान तैयार किया गया है, फोर्टी डेज स्टडी प्लान।
जो कि दोस्तों आपका 22 मार्च से लेकर 30 अप्रैल तक चलने वाला है। यहाँ दोस्तों क्या होता है, देखिए दोस्तों डेली रात को 9 बजे एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराया जाता है, उसमें अगले दिन का पूरा शेड्यूल आपको बताया जाता है कि कौन से सब्जेक्ट में आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों अगर चाहते हो तैयारी करना तो हमारे स्टडी प्लान को फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों 30 अप्रैल तक पूरी आपकी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी। और इसका जितना भी आपको समय मिलता है एग्जाम में, 10 दिन मिले, 20 दिन मिले, 1 महीने मिले, उसमें केवल आपको रिवीजन करना है। और रिवीजन कैसे करना है दोस्तों वो भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।